हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे और आपकी गार्डनिंग भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज मैं आप लोग के साथ जो वीडियो शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, वो मेरे गार्डन में खिले हुए सफ़ेद रंग के फ्लावर को मैं आप लोग को दिखाऊँगी आज। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। और वाइट ब्यूटी की बात हो और गुलाब न रहे, गुलाब का नाम न रहे, ऐसा तो हो नहीं सकता फ्रेंड्स। तो देखिए, सबसे पहला मेरे गार्डन में सफ़ेद रंग के जो फूल खिले हैं उसमें गुलाब देखिए कितना खूबसूरत और बहुत सारे फ्लावर्स खिलते हैं। देसी गुलाब है ये, ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये देखिए ये पूरा कलियों से भरा हुआ है और देखिए कितना अच्छा से इसमें फ्लावर्स आ रहे हैं। और ये किसमें लगा हुआ है आप देख सकते हैं। यूजलेस जो टीन ऑयल केन आता है टीन का, उसी में मैंने ग्रो किया हुआ है। और देखिए बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग हो रही है। तो सफ़ेद फूलों में गुलाब का नाम सबसे फर्स्ट मेरे गार्डन में। और नेक्स्ट हमारा बोगनविलिया, ये देख रहे हैं वाइट ब्यूटी में सेकंड नंबर पर मैं अपने बोगनविलिया के फ्लावर को रख रही हूँ फ्रेंड्स। इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है। और जो आपने गुलाब का जो फ्लावर अभी देखा वो भी कटिंग से ही मैंने ग्रो किया हुआ है। तो आप अभी जनवरी के महीने में कटिंग्स लगा सकते हैं फ्रेंड्स, ये गुलाब की और बोगनविलिया की। और नेक्स्ट मेरा प्लांट है वाइट कलर, वाइट ब्यूटी, वो है सेवंती, जिसे गुलदाउदी भी बोलते हैं। और देख रहे हैं कितना खूबसूरत फ्लावर खिला हुआ है। उसके बाद आते हैं फ्रेंड्स, ये भी कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है, लेकिन अभी हम कटिंग इसकी लगाएंगे तो फ्लावरिंग शायद ही होगी फ्रेंड्स इस सीजन। इस और जो गुलदाउदी की कटिंग होती है वो जून जुलाई के मंथ में लगानी चाहिए। और नेक्स्ट मेरा वाइट ब्यूटी है डगर का प्लांट, जिसे चांदनी बोला जाता है, मिनी चांदनी है ये। इसमें आपको तीन वैरायटी के प्लांट मिलेंगे, एक मिनी चांदनी, एक चांदनी और एक डबल चांदनी। तो ये जो फ्लावर आप देख रहे हैं वो मिनी चांदनी का है। इसके जो फूल होते हैं बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं। और देखिए कटिंग से ही लगा है ये भी। इसका मदर प्लांट भी है मेरे पास, वो दूसरे पॉट में लगा हुआ है। और देख रहे हैं फ्रेंड्स कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर, कर रहा है अभी ठंड के सीजन में भी। और वैसे ही इसमें बारह महीने फ्लावरिंग होती है फ्रेंड्स, यदि हम इसकी केयर अच्छे से करें तो। और नेक्स्ट वाइट कलर का जो फूल है वो मेरा ये हिबिस्कस का है, देसी हिबिस्कस देख रहे हैं, ये भी बहुत अच्छे से फ्लावर्स कर रहा है, फ्लावरिंग कर रहा है। इसकी तो मैंने प्लांट ख़रीदी है फ्रेंड्स, एट्टी रुपीज़ में मैंने ख़रीदा है। वैसे इसकी कटिंग भी बहुत इजीली ग्रो हो जाती है। जैसे ही मैं अभी एक आध महीने बाद इसको प्रून करूँगी तो इसकी कटिंग ज़रूर लगाऊँगी। तो ये भी वाइट कलर का फूल बहुत ही खूबसूरत। नेक्स्ट प्लांट है स्टॉक का। देखिए फ्रेंड्स, ये सीजनल प्लांट होता है और ठंड में इसमें फ्लावरिंग होती है। देख रहे हैं कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है वाइट कलर का। इसमें भी बहुत सारे कलर्स के फ्लावर मिल जाते हैं, लेकिन हम अभी वाइट कलर के फ्लावर की ही बात कर रहे हैं, तो मैं आपको वाइट कलर वाला ही शो करूँगी। और नेक्स्ट हमारा प्लांट है, ये देख रहे हैं डेंथस। ये भी बहुत ही खूबसूरत फूल है वाइट कलर के और कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, सीड से भी प्रोपोगेशन हो जाता है इसका। यदि आप अच्छे से केयर करें तो ये आपके साथ गर्मियों भी, गर्मियों में भी सरवाइव कर जाता है फ्रेंड्स, बचा सकते हैं इसको। और नेक्स्ट है हमारा वाइट कलर का फ्लॉक्स। और देखिए ये कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है, ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, सीड से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। और मैंने इससे अपने गार्डन में पहली बार ऐड किया है इस बार। और देखिए कितने बंचेस में इसके फ्लावर आते हैं, देखने में बहुत ही खूबसूरत। और नेक्स्ट हमारा हमारा प्लांट है वर्बीना का। देखिए ये भी वाइट कलर का वर्बीना। वैसे तो बहुत सारे कलर्स के फ्लावर देखने को मिलेंगे वर्बीना ने, वर्बीना में। और ये भी गुच्छों में फ्लावरिंग करता है, कटिंग से भी इजीली चलने वाला प्लांट है। और हमारा नेक्स्ट है बिगोनिया, वाइट बिगोनिया। देख रहे हैं फ्रेंड्स ये कितना सुंदर, ये भी बहुत खूबसूरत कटिंग से ही लगा हुआ प्लांट है ये। मेरा अगला वाइट फ्लावर वाला प्लांट है ये, देख रहे हैं लेंटाना का। देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है इसमें भी। बहुत इजीली कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट होता है, बंचेस में इसके फ्लावर्स आते हैं। अच्छे से केयर करो तो बारह महीने इसमें फ्लावरिंग होती है। लेकिन मैंने देखा है वाइट कलर का जो लेंटाना है फ्रेंड्स, वो बारिश से लेके स्प्रिंग के सीजन तक इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है। और अगला मेरा वाइट कलर का प्लांट है, आप देख रहे हैं बहुत ऊपर है फ्रेंड्स, ये नाग चंपा। नाग चंपा का फ्लावर बहुत ही खूबसूरत, ये भी बारह महीने फ्लावरिंग करता है और वाइट कलर का फ्लावर आता है इसमें, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। और नेक्स्ट है हमारा, देख रहे हैं पारिजात। पारिजात का फ्लावर भी वाइट कलर का होता है और उसकी जो डंडी होती है फ्रेंड्स, वो ऑरेंज कलर की होती है और कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है ये भी प्लांट। और इंसेक्ट का अटैक हुआ है, इंसेक्टिसाइड का अप्लाई करना पड़ेगा मुझे। और इसका जो कटिंग से ग्रो किया है मैंने वो प्लांट मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया हुआ है पारिजात का। जल्द ही इसको मैं किसी प्लांटर में शिफ्ट कर दूँगी। और नेक्स्ट फ्लावर है हमारा सफ़ेद रंग का, वो है पेंटास। देखिए फ्रेंड्स, पेंटास में भी कितने अच्छे से फ्लावर्स आ रहे हैं वाइट कलर के। वैसे तो बहुत सारे कलर्स के फ्लावर इसमें आपको देखने को मिल जाएँगे, लेकिन देखिए कितना खूबसूरत है ये। और अगला है हमारा, ये देख रहे हैं एक्जोरा, वाइट कलर का एक्जोरा। और छोटे छोटे बंचेस में फ्लावर्स आते हैं और देखने में बहुत ही खूबसूरत स्पेंड हो रहे हैं फ्लावर्स, इसको कट करना पड़ेगा। और यही आज शेयर करना था आप लोग के साथ। और देखिए ये मेरा गुलाब का कलेक्शन भी देख लीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.